पढ़ाई करना सबका अधिकार है। हर एक इंसान को शिक्षा मिलनी चाहिए, ये सबका मौलिक अधिकार है। लेकिन झारखंड में पढ़ाई करने का एक अलग ही मामला आया है। यहाँ पर लड़के लड़कियों के साथ अब क्लास में एक लंगूर भी बैठकर पढ़ाई करता है और इस लंगूर के पढ़ाई करने का किस्सा सभी तरफ आसपास के गांव और शहरों में मशहूर हो रहा है। ये लंगूर हर रोज एक निर्धारित समय पर क्लास में आता है। क्लास में ये कोई मस्ती नहीं करता है, किसी बच्चे को डराता नहीं है। ये बस एक जगह पर बैठ जाता है और शिक्षक जो कुछ पढ़ाता है ये लंगूर एक टकटकी लगाए बैठा रहता है और शिक्षक की बातें शांति से सुनता है। फिक्स टाइम पर आता है और 10 बजे ये लंगूर चला जाता है। हर रोज लंगूर अलग-अलग क्लासेस में जाकर बैठता है। कभी नौवीं क्लास में बैठता है तो कभी सातवीं में। ये लंगूर पिछले सात दिनों से स्कूल में आ रहा है और हर रोज आकर यही काम कर रहा है। आखिर इस लंगूर को ऐसा पढ़ाई का चस्का कैसे लग गया, ये बात तो समझ नहीं आ रही है। लेकिन स्कूल से जुड़े लोग अब इस बात को लेकर चिंतित है कि लंगूर से बच्चों को खतरा है। ऐसे में इस लंगूर को यहाँ पर आने से रोकना पड़ेगा। रेस्क्यू टीम को ऑलरेडी इन्फॉर्म किया जा चुका है और एक दिन रेस्क्यू टीम इस लंगूर को पकड़ने भी आई, लेकिन ये लंगूर भाग निकला और अगले दिन फिर सेम टाइम पर ये स्कूल अटेंड करने आ गया। मामला झारखंड के हजारीबाग स्थित प्लस टू उच्च माध्यमिक विद्यालय का है और वहीं पर ये लंगूर अब पढ़ने आ रहा है। अब आलम यह है कि बच्चे क्लास में पढ़ाई पर ध्यान कम और लंगूर पर ध्यान ज्यादा देते हैं और तो और स्कूल के आसपास के लोग हर रोज स्कूल के यहाँ पर आकर इकट्ठे हो जाते हैं इस पढ़ाई करने वाले लंगूर को देखने के लिए।